जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Vedshira त्रिवेदी और हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं corporate Accounting. इसमें जो हमारा Chapter चल रहा है वो है valuation of goodwill. Valuation of goodwill से रिलेटेड मैं आपको बेसिक से लेकर के एकदम average profit method, super profit method, capitalisation method और ANNUITY METHOD क्या होता है ये सब कुछ बहुत ही डिटेल में बता चुका हूँ। पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करेंगे हम लोग ANNUITY METHOD से रिलेटेड कि कैसे ANNUITY METHOD में क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है एवरेज प्रॉफिट मेथड के बेस पर या फिर सुपर प्रॉफिट मेथड के आधार पर। तो आज हम लोग एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करने वाले हैं, छोटा सा वीडियो होगा, बहुत इंटरेस्टिंग होगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, हमारे यूट्यूब चैनल Commerce with Vedshira पर आपको financial accounting, financial management, corporate accounting, income tax, management accounting और स्टैटिस्टिकल मेथड से रिलेटेड वीडियोस की कंप्लीट प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आपके लिए या आपके किसी साथी, सहयोगी, सहपाठी के लिए आवश्यक हो तो उस इसको शेयर करने में बिल्कुल भी संकोच मत करिएगा। अगर आपको हमारा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर किया करो और कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी प्रतिक्रियाएं जरूर दिया करो। आपकी प्रतिक्रिया मुझे और अधिक मेहनत करने के लिए प्रेरित करती हैं। साथ ही साथ अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको फटाफट बिना किसी विलंब के मिल सके। तो आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं ANNUITY METHOD में एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम क्वेश्चन जो हम लोग करने वाले हैं आपके बोर्ड पर है, आप देख सकते हैं। और अगर आप चाहें तो हमारे Telegram channel Commerce with Vedshira पर जाएं, वहां पर इस क्वेश्चन का आपको पीडीएफ मिल जाएगा, पहले उसको ले लें फिर वीडियो को देखें तो आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन जो करना है हम लोग को, उसके अंदर इंफॉर्मेशन कुछ ऐसी है। कहा गया है वास्तविक औसत लाभ एक लाख बीस हजार रुपये अनुमानित है किसी कंपनी में। यह आशा है कि कंपनी इसी दर से बिना किसी नई शक्ति का उपयोग करे आठ वर्षों तक अर्जित करती रहेगी। कंपनी की शुद्ध मूर्त संपत्तियां छह लाख चालीस हजार रुपये हैं। वर्तमान ब्याज दर पाँच प्रतिशत प्रत्येक वर्ष में विनियोजित zero point one five four seven two two के आठ वर्षों का वर्तमान मूल्य एक रुपया है। पिछले क्वेश्चन में बताया था किस तरीके से प्रेजेंट वैल्यू हमको क्वेश्चन में दी रहती है और वो क्या बताती है। फिर कहा है सामान्य आशंसा मतलब एक्सपेक्टेशन ऐसी हैं, इस प्रकार की हैं कि संस्था में लगाई गई पूंजी पर बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत मतलब नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न बारह पॉइंट पाँच परसेंट का मिलेगा, ऐसा अनुमान लगाया गया है। वास्तविक औसत लाभ और अधिलाभ से ख्याति का मूल्यांकन करना हमसे कह रहा है कि आप इसके आधार पर कैलकुलेशन करो और बताओ कि कितना आएगा वैल्यू ऑफ गुडविल। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में इसके फॉर्मूले बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाए थे। आज हम लोग एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करने वाले हैं एवरेज प्रॉफिट मेथड और सुपर प्रॉफिट मेथड दोनों में। तो चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व किया जाएगा क्वेश्चन को। हम इधर ले लेते हैं एवरेज प्रॉफिट मेथड जिसका यूज करेंगे। एवरेज प्रॉफिट मेथड ANNUITY में हम लेंगे इसको, और इधर हम लोग सुपर प्रॉफिट मेथड में कैलकुलेशन करेंगे। ओके, ANNUITY वैल्यू हम लोग को जानना है। ANNUITY METHOD अभी हमारा चल रहा है जिसमें हम लोग को ये पढ़ना है, एक तरफ ये और एक तरफ ये। जब एवरेज प्रॉफिट की तरफ चलते हैं तो क्वेश्चन में हमको एवरेज प्रॉफिट ऑलरेडी दिया गया है, हमको निकालना नहीं है। जब एवरेज प्रॉफिट दिया हुआ है तो हमको गुडविल कैलकुलेट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, बिजनेस की वैल्यू चाहिए, वैल्यू ऑफ बिजनेस। आपको बताया था कि क्या हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो एवरेज प्रॉफिट और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ANNUITY जो हमारी दी गई है वो एक रुपए से कम है, इसलिए प्रेजेंट वैल्यू हम लोग अपॉन में रखेंगे। प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ANNUITY हमारी अपॉन में रहेगी। ओके, एवरेज प्रॉफिट हमको कितना दिया गया है, तो एवरेज प्रॉफिट की जब बात करते हैं हम लोग तो ये हमको दिया गया है कितना, एक लाख बीस हजार रुपए का दिया गया है। कितना, एक लाख बीस हजार रुपए का एवरेज प्रॉफिट दिया गया है। और जो हमारा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ANNUITY है वो है zero point one five four seven two two, four seven two two. अब इसको हम लोग डिवाइड कर लेते हैं तो देखते हैं कितनी वैल्यू आएगी हमारी। यहाँ पर one five four seven two two, ये आ जाएगा सात लाख पचहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपये उनसठ पैसे, सात लाख पचहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपये और उनसठ पैसे हैं, तो इसको हम लोग साठ पैसे कर सकते हैं। मतलब अगर रियल वैल्यू बिजनेस की देखी जाए, रियल वैल्यू बिजनेस की देखी जाए तो क्या है, सात लाख पचहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपए है जो इस प्रेजेंट जो इस एवरेज प्रॉफिट के आधार पर निकल के आई है। लेकिन एक्चुअल में ये है नहीं, क्वेश्चन में एक्चुअल हमको वैल्यू जो दी गई है वो कितनी दी गई है, छह लाख चालीस हजार रुपए। कितनी दी गई, छह लाख चालीस हजार रुपए बताई गई थी। कितनी, छह लाख चालीस हजार, जबकि निकल के क्या आ रही है, सात लाख पचहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपए। इसका मतलब है कि बीच में जो वैल्यू कहीं पर रह गई है वो क्या है, गुडविल है। तो कैसे निकलेगी, value of business, value of business minus capital employed, capital employed. तो यहां देखो वैल्यू ऑफ बिजनेस मैंने निकाला है सात लाख पचहत्तर हजार पांच सौ चौरासी रुपए साठ पैसे माइनस छह लाख चालीस हजार। ओके, जब आप इसको माइनस करोगे तो आपका बचेगा एक लाख पैंतीस हजार पांच सौ चौरासी रुपए साठ पैसे, एक लाख पैंतीस हजार पांच सौ चौरासी रुपए साठ पैसे। एवरेज प्रॉफिट मेथड में आप देख लो आपकी गुडविल यही आ रही होगी। हाँ, एक लाख पैंतीस हजार पांच सौ चौरासी रुपए साठ पैसे गुडविल आपकी आ रही है। तो देखो मुझे एवरेज प्रॉफिट कैलकुलेट नहीं करना था, करना होता तो एवरेज प्रॉफिट मेथड में पढ़ चुका हूं, total profit upon number of years होता है, ऐसा करके मैं उसको भी निकाल लेता, और यहां पर मैंने इस तरीके से वैल्यू ऑफ बिजनेस निकाली और मेरी गुडविल आ गई है। अब चलते हैं सुपर प्रॉफिट मेथड में और देखते हैं यहाँ कैसे कैलकुलेशन करी जाएगी। तो जब सुपर प्रॉफिट में आओगे तो नंबर एक पर आपको चाहिए एवरेज प्रॉफिट, जो कि एक लाख बीस हजार रुपये आपको दिया गया है। नंबर दो पर चाहिए आपको नॉर्मल प्रॉफिट। नॉर्मल प्रॉफिट जो कैसे निकलता है, capital employed into normal rate of return upon hundred. तो कैपिटल एम्प्लॉयड है छह लाख चालीस हजार into twelve point five upon hundred. इसको सॉल्व कर लो, दो जीरो ये काट दो, दो जीरो ये काट दो और इसका मल्टीप्लाई कर लो, देख लो कितना आ जाएगा। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा अस्सी हजार रुपये। कितना आ जाएगा? अस्सी हजार रुपये। तो सुपर प्रॉफिट में, सॉरी नॉर्मल प्रॉफिट मेरा निकल के कितना आ गया है? अस्सी हजार, जबकि मेरा एवरेज प्रॉफिट कितना है? एक लाख बीस हजार। तो अब हमने सोचा कितना था, अस्सी हजार होगा। क्यों? क्योंकि मैंने छह लाख चालीस हजार रुपये लगाया था और बारह पॉइंट पांच परसेंट की करंट रेट ऑफ रिटर्न या नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न चल रही थी, तो मुझे प्रॉफिट होना चाहिए था अस्सी हजार का। लेकिन जब मैंने देखा कि मेरा एवरेज प्रॉफिट औसतन लाभ हो कितना रहा है, तो वो एक लाख बीस हजार रुपये निकल के आया। तब हमारा माथा ठनका कि यहाँ पर तो सुपर प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पर सुपर प्रॉफिट हो रहा है, मतलब जो लाभ था उसके ऊपर गए लाभ पाए तो उसको हम कहते हैं लाभ नहीं है, अधिलाभ है। तो ये कितना निकल के आएगा, एक लाख बीस हजार माइनस अस्सी हजार। तो भैया सुपर प्रॉफिट यहाँ पर हो गया कितना, चालीस हजार। अब जो सुपर प्रॉफिट ये ऐसे हवा हवाई कुछ नहीं आता है, इसका मतलब है कि चालीस हजार देने वाली असेट्स मुझको दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन असेट्स है। और ऐसी कौन सी असेट्स होती है जो दिखाई ना दे लेकिन हो, उसको कहते हैं गुडविल। आप कहेंगे नहीं सर, इंटेंजिबल असेट्स पेटेंट, पेटेंट भी होता है, कॉपीराइट भी होता है, ट्रेडमार्क, ये भी सब इंटेंजिबल असेट्स हैं। तो बच्चा इनको खरीदना पड़ता है तब मिलते हैं, बिना खरीदे नहीं। और गुडविल प्रोड्यूस्ड भी होती है, परचेज्ड होती है और प्रोड्यूस्ड होती है। तो जब हमने गुडविल खरीदी नहीं है और कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, पेटेंट भी नहीं खरीदे हैं, फिर भी एसेट्स थे, तो फिर ये एसेट्स केवल और केवल गुडविल है। तो आखिर वो गुडविल है कितनी ना, वो हमको बताओ। तो गुडविल जब हम आएंगे यहाँ पर ANNUITY METHOD में सुपर प्रॉफिट के अंतर्गत, तो super profit upon present value of annuity, क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू मेरी कम है एक रुपए से। ओके, तो यहाँ पर सुपर प्रॉफिट है मेरा चालीस हजार और, अ, जो ANNUITY प्राइस है वो है one five four seven two two, four seven two two. इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा upon one five four seven two two, ये आ जाएगा दो लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस रुपए, बराबर दो लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस रुपए, दो लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस रुपए उन्नीस पैसे, ये हमारी गुडविल आ जाएगी। ओके, तो देखो अगर आप एवरेज प्रॉफिट मेथड में जा रहे हो तो इस तरीके से ANNUITY METHOD में कैलकुलेशन किया जाता है जब हम लोग गुडविल का कैलकुलेशन करना चाहते हैं। और अगर सुपर प्रॉफिट में जा रहे हैं तो ये हम पढ़ चुके हैं, ये पढ़ चुके हैं, ये पढ़ चुके हैं। ये एक नई बात हमने देखी है कि super profit upon present value of annuity करके गुडविल का कैलकुलेशन किया जाता है। उम्मीद है आपको बहुत ही आसानी के साथ में समझ में आ गया होगा कि कैसे एवरेज प्रॉफिट मेथड और सुपर प्रॉफिट मेथड का यूज करके ANNUITY को कैलकुलेट, ANNUITY में गुडविल का कैलकुलेशन किया जा सकता है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो और आसानी से चीजें आपको समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कमेंट बॉक्स में आकर अपनी प्रतिक्रियाएं जरूर दीजिएगा और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना किसी विलंब के फटाफट मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में और वहां पर देखेंगे ओवरऑल सभी मेथड से रिलेटेड गुडविल कैसे कैलकुलेट की जाती है, एवरेज प्रॉफिट में भी, सुपर प्रॉफिट में, कैपिटलाइजेशन में और ANNUITY में। तो अगला क्वेश्चन हमारा ओवरऑल सभी को एक साथ लेकर के हम लोग आएंगे और साथ में मिलकर के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, बहुत मजा आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।